मुझकार आपके प्रैनेट से पिछलों रुमय हैं आपके साथ की थी सास्त्रों में शकून अब शकून पंक्चियों के बारे में साथ संकेतों के बारे में बताया जाता है जीवन में आने वाले अच्छी और बुड़ी घटनाओं के तरफ ये प्रसुपंक्ची संकेत करते हैं घर में जब चमगादर दिखाई दे ये प्रवेश करने लगे तो इसका क्या प्रभाव पढ़ता है ये जानते हैं गर में इस घर में दिखाई देना प्रवेश करना सुब नहीं माना गया है कि कई परकार की परिशानियों का संकेत करता है इसलिए घर में पिद्टी चमगादर दिखाई दे तो विसीद साउधानी बतनी चाहिए क्योंकि ये घर की सक्रात्म कुर्जा को तो प्रभावित करता ही ये साथ ही आने वाली धन समंदी परिशानियों को भी संकित करता है नक्रात्म कुर्जा में व्रिधी होती है वास्तु सास्तिर के रुशार नक्रात्म कुर्जा से घर का वास्तु प्रभावित होता है घर में चमगादर का प्रवेश होने जबात का संकीत माना गया है कि घर की नकरात्मी कुर्जा में पृदी हो रही है पुरानों भी इस जीव के बारे में बताया गया इस जीव को सुब नहीं माना गया है गर्च की समस्य धन अधिका संकेत होता है इसलिए घर में यह चंगादर का प्रवेश हो रहा है तो इसे अतेंद्ध दास लेनी चाहिए ये जमापुल्जी होने का भी संकेत हो सकता है कि धंकी मामले में विज़े सावधाने बरतने चाहिए और धंकी रक्षा करनी चाहिए माना जाता है कि चमगादर ये घर में दिखाई देर ये तो घर के सदर्श्य में विवाद और कलहा किस्तिती भी बन जाती है तामपती जीवन में परिशानी का संकेत हो सकता है इसके साथ ये गंभी रोग की तर्फ इशारा करता है साइंस के नुशा चमगादर के पंकों में कई पड़गार के घातक वेक्टेरिया और तेजिन से संक्रमन फिनले का खत्रा बना रहता है इससे चमगादर घर में परवेश करें तो स्वत्ता के नियमों का फालन करना चाहिए चमगादर की हानी भी नहीं पहुचानी चाहिए इसका भी ध्यान रखना चाहिए